SAMPARK KHABAR में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं विजय तिवारी। मध्य प्रदेश में आवारा गौवंशों से निजात पाने के लिए सरकार के द्वारा एक उपाय निकाला गया। सरकार के द्वारा जगह-जगह पर गौशाला का निर्माण करवाया गया। गौशाला में गौवंश के लिए भूसा की, पानी की समुचित व्यवस्था की गई, लेकिन जब गौशाला में यह देखा गया कि भूसा और पानी की व्यवस्था नहीं हो पा रही है, जो पैसा सरकार के द्वारा दिया जा रहा है उसका सही से उपयोग नहीं हो रहा है, तो सरकार के द्वारा गौशाला को समूह के अंडर में दे दिया गया कि अब इस गौशाला को समूह संचालित करवाएंगे। बावजूद इसके गौशाला की अभी तक व्यवस्थाएं नहीं सुधार में आई हैं। कुछ ऐसा ही मध्य प्रदेश के रीवा में देखने को मिला है। रीवा जिले के त्योंथर जनपद पंचायत अंतर्गत महेवा शंकरपुर में मां यशोदा गौशाला में गौवंश तड़प तड़प कर मरने के लिए विवश हो रहे हैं। लगातार प्रशासनिक अधिकारियों के द्वारा यह दावे कर दिए जाते हैं कि गौशाला में समुचित व्यवस्था है, लेकिन जब जमीनी स्तर पर जाकर देखा जाता है तो वहां पर कुछ और ही देखने को मिलता है। महेवा में स्थित मां यशोदा गौशाला में जब जाकर देखा गया तो वहां के कर्मचारियों के द्वारा साफ तौर पर बोला जा रहा है कि यहां पर भूसा और पानी की समुचित व्यवस्था न होने के कारण गौवंश तड़प तड़प कर मर रहे हैं। यहां तक कि जो वहां पर श्रमिक मजदूरी कर रहे हैं उनका नौ माह का वेतन नहीं दिया गया है। यह तो सिर्फ एक गौशाला की हालत है। रीवा जिले में और मऊगंज जिले में कई गौशालाएं संचालित हैं। अगर सभी गौशालाओं में जाकर देखा जाए तो स्थिति साफ हो जाती है। कहीं पर गौवंश अधिक हो गए हैं तो कहीं पर गौशाला संचालित ही नहीं हुई है, कहीं पर भूसा की व्यवस्था नहीं है तो कहीं पर चारा की व्यवस्था नहीं है, कहीं पर पानी नहीं है। गंदगी में गौवंश मरने के लिए विवश हो रहे हैं। गौशाला के नाम पर अच्छी खासी मोटी रकम निकाली जाती है और यह बोला जाता है कि गौवंश के लिए समुचित व्यवस्था की जा रही है। मध्य प्रदेश सरकार के मुख्यमंत्री मंचों पर बोलते हैं कि गऊ हमारी आदर्श हैं, लेकिन उन्हीं गौवंश के साथ क्या हो रहा है यह जमीन पर भी आकर अगर सरकार के प्रशासनिक अधिकारी और सरकार के लोग देख लें तो स्थिति साफ हो जाएगी।
नाम के लिए गौशालाएं संचालित करवा दी गई हैं और यह बता दिया जा रहा है कि गौशाला में समुचित व्यवस्था कर दी गई है। महेवा शंकरपुर की अगर बात करें तो महेवा शंकरपुर गौशाला में ना तो गौवंश के लिए भूसा की व्यवस्था है, ना पानी के लिए पानी की कोई व्यवस्था है। यहाँ तक कि वहाँ पर जो श्रमिक कार्य कर रहे हैं उन्हें मजदूरी नहीं मिल रहा है। श्रमिकों के द्वारा बताया जाता है कि गौवंश की संख्या अधिक हो गई है, जिस कारण से यहाँ पर कोई व्यवस्था नहीं हो पा रही है। सरकार के वादे एक तरफ रह जाते हैं, दावे एक तरफ चले जाते हैं, लेकिन ज़मीनी हकीकत कुछ और ही बयां होती है। जनपद पंचायत सीईओ से बात की जाती है तो जनपद पंचायत सीईओ के द्वारा, एसडीएम के द्वारा यह बोल दिया जाता है कि हम जांच करेंगे, व्यवस्थाएं करवाई जाएंगी, लेकिन वह व्यवस्थाएं सिर्फ नाम मात्र के लिए रह जाती हैं, कोई व्यवस्था नहीं की जाती है। और व्यवस्था ना होने की वजह से गौवंश गौशालाओं में कम और सड़कों में ज़्यादा दिखाई देते हैं। सड़कों पर गौवंश दिन प्रतिदिन मरने के लिए विवश हो रहे हैं। कभी इन गौवंशों के कारण दुर्घटनाएं घटित होती हैं तो कभी सड़क के किनारे फेंक दी जाती हैं। लगातार घटनाएं घटित हो रही हैं, लेकिन इस पर ना तो प्रशासन के द्वारा कोई ध्यान दिया जा रहा है और ना तो शासन के द्वारा कोई ध्यान दिया जा रहा है। सिर्फ और सिर्फ आश्वासन दे दिया जाता है। हालांकि देखना दिलचस्प होगा कि शंकरपुर महेवा गौशाला में क्या होता है, प्रशासन के द्वारा कुछ कार्यवाही की जाती है या फिर नाम मात्र के लिए आश्वासन दे दिया जाता है। इसी के साथ मैं विजय तिवारी, बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम इंद्रमोहन पटेल है।
समस्या क्या है आपकी?
समस्या यह है पेमेंट नहीं मिल रही है, समस्या यह बात ही मजदूर।
कितने महीना से पेमेंट अपना करें?
पेमेंट हमारी अब चार महीने है, कभी नहीं मिल रही, पाँच छः महीना पहले की, दस महीना की।
दस महीने से पेमेंट नहीं मिली।
हम्म।
कितनी पगार है आपकी महीने की?
दो सौ इक्कीस रुपया के हिसाब से।
प्रतिदिन।
हम्म।
और वो भी कितने महीने की नहीं मिली?
ये दसन महीना की।
क्या बोलते हैं यहाँ की जो एजेंसी है?
एजेंसी बोले का खाता में आ रहा है, अभी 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 तक खाता में पैसा नहीं आया।
कौन संचालन करता है इस गौशाला को?
संचालक राम भोर हुआ मंजू कोल और राजेश तिवारी।
अच्छा, ये कौन है दोनों लोग?
ये मंजू कोल सरपंच है और राजेश तिवारी सेक्रेटरी हैं।
अभी आपने बताया कि ये जो गौ माता हैं केवल पानी के सहारे जिंदा हैं।
वो तो पानी के सहारे में वो गांव वाले बेच देते हैं जब रात में दिन मुहूर्त के, और सुबह ढील देते हैं।